Hello students, welcome back to my YouTube channel Knowledge Tree Classes. तो बच्चों NOWLEDGE TREE CLASSES में मैं सस्मिता सिंह आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत करती हूँ। So today I am going to explain a very sensitive poem, A Heritage of Trees from your book Daffodils. आज मैं आप लोगों को एक बहुत ही सेंसिटिव पोएम आपके बुक Daffodils से पढ़ाने जा रही हूँ। तो स्टूडेंट्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आप सबसे पहले क्या करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें और मुझे कमेंट करके बताएँ कि मेरे वीडियोस आपको कैसे लगते हैं। इस चैनल पर आपको पढ़ाई लिखाई संबंधित बहुत से वीडियोस मिलेंगे। और एक चीज़ कि आप बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि मेरे वीडियोस की लेटेस्ट अपडेट्स आप तक पहुंचते रहे, आपको मेरे नए नए वीडियोस मिलते रहें और आप पढ़ाई में उनको यूटिलाइज करते रहें। So let's start the poem A Heritage of Trees written by David Horsburgh. So children, before moving to the poem, let's know what the poet wants to tell about in before we read. Poem को शुरू करने से पहले हम शुरू करते हैं बिफोर वी रीड और देखते हैं कि पोएट हमें इसमें क्या बताना चाह रहे हैं। Walking on a road on a hot afternoon, how do you feel when you come under a shady tree? बहुत गर्मी वाली दोपहर हो, कोई तपती दोपहर हो और उसमें आप रोड पर हो और उसी समय आपको कोई छायादार वृक्ष दिखता है। Trees on both sides of the roads are indeed a blessing in the summers. अब ये जो ट्रीज हैं, जो प्लांट्स हैं, जो रोड के दोनों ओर है, ये हमारे लिए एक ब्लेसिंग्स हैं, ईश्वर या प्रकृति का एक अनमोल उपहार है, एक आशीर्वाद है। आप लोगों ने महान अशोक का नाम सुना होगा, शेरशाह सूरी के नाम सुने होंगे। जितने भी महान शासक हैं, सबने क्या किया था, सड़कों के किनारे वृक्ष लगवाए थे ताकि यात्रियों को छाया मिल सके। Yet we humans in the name of progress are cutting down mercilessly without thinking of their effects. लेकिन हम ह्यूमन बींग्स क्या हैं? We are greedy. हम लोग क्या कर रहे हैं कि ट्रीज की जो है अंधाधुंध कटाई कर रहे हैं प्रोग्रेस के नाम पे, और हम ये नहीं सोच इसका हमारे फ्यूचर जनरेशन पे क्या इफेक्ट पड़ेगा। कुछ ऐसे ही मैसेज हमें पोएट दे रहे हैं। So let's know about the poet. David Horsburgh was a British born educationist. ये क्या थे? ये ब्रिटिश पोएट, ब्रिटिश में इनका जन्म हुआ था ब्रिटेन में, जिन्होंने इंडिया में काम किया और वो इंडिया आए थे 1943 में जब वो रॉयल एयरफोर्स में काम कर रहे थे। So he is specially known for his activity based teaching. वो जो उनकी एक्टिविटी बेस्ड टीचिंग उसके लिए बहुत ही फेमस है। So he was born in 1923 in England, United Kingdom.
वो इंग्लैंड में 1923 में उनका जन्म हुआ था और अनफॉर्चुनेटली 1984 के अगस्त मंथ में इनकी डेथ हुई थी। इन्होंने इस वर्ल्ड को छोड़ दिया। इनके फेमस बुक्स हैं, जूनियर इंग्लिश डिक्शनरी हैं, आपने ऑक्सफोर्ड मॉडर्न डिक्शनरी भी पढ़ा होगा जो कि इन्हीं का है। तो अब स्टार्ट करते हैं poem. I saw a man attack a tree today, the road from Mysore to Ooty. अब पोएट कहते हैं कि जब वो मैसूर से ऊटी जा रहे थे, उन्होंने क्या देखा, एक आदमी को ट्री पे अटैक करते देखा। अब ट्री पे हमला करने का क्या मतलब, वो पेड़ को काट रहा था। उन्होंने एक आदमी को पेड़ को काटते देखा जब वो रोड से मैसूर से ऊटी की यात्रा कर रहे थे, तो उन्होंने एक आदमी को देखा कि वो मर्सीलेसली ट्री को कट कर रहा था। About 20 miles along it, there you will see a tragic sight. अब पोएट कहते हैं कि लगभग 20 मील तक जब आप जाएँगे तब क्या देखेंगे, एक ट्रेजिक साइट देखेंगे, एक दुखद दृश्य देखेंगे। ठीक है, एक ऐसा दृश्य जो कि आपको दुखी कर दे। कुछ ऐसा ही दृश्य पोएट को भी दिखता है। वो 20 मील तक जब वो, यानी मैसूर से ऊटी के रास्ते को जब वो बाय रोड सफर कर रहे हैं, तो उन्हें एक अत्यंत दुखद दृश्य दिखाई दे रहा है। क्या दृश्य है वो? A line of noble trees, mutilated, branches ripped, ultimately from their trunks. अब देखते हैं कि एक लाइन है, यानी बहुत से नोबल ट्रीज हैं। ट्रीज को पोएट ने नोबल क्यों कहा है? वो महान हैं, because they are our life givers, they are our life supporters. Without tree we can't survive for few minutes. अगर ट्रीज हमारी हेल्प नहीं करे, क्या हम कुछ मिनट भी सर्वाइव कर पाएँगे? क्या हम बिना ऑक्सीजन के कुछ मिनट भी जीवित रह सकते हैं? नहीं। तो ये ऑक्सीजन हमें कौन देता है? ये ऑक्सीजन हमें ट्रीज देते हैं, इसलिए वो क्या है? महान है। अब उन ट्रीज के साथ क्या हुआ? म्यूटिलेटेड, यानी उस पेड़ों को विकृत कर दिया गया है। कैसे विकृत कर दिया गया? उन्हें काट काट करके विकृत कर दिया गया है। ब्रांचेस रीप्ड, जो उनके ब्रांच है उसे लोगों ने, महामनुष्यों ने बुरी तरह काट डाला है। अनटाइमली फ्रॉम देयर ट्रंक्स, और समय के पहले ही हमने क्या किया है, उनको उनके ट्रंक्स यानी जो उनका मेन बॉडी का जो पार्ट है उससे उन्हें हटा दिया, यानी छोटे छोटे जो ब्रांचेस हैं हम ह्यूमन बींग्स ने उन्हें भी काट डाला है, जो कि अभी मैच्योर भी नहीं हुए हैं, वो भी उन पेड़ों से अलग कर दिए गए हैं। तो यही ट्रेजिक साइड था जो कि पोएट ने देखा।
Cripple some have died, those noble trees planted long since. अब पोएट कहते हैं कि हमने क्या क्या है, क्रिपल कर दिया है, खराब कर दिया है। सम हैव डाइड, और कुछ पेड़ तो हैं जो कि विकृत हो चुके हैं, नष्ट हो चुके हैं, और कुछ क्या हो चुके हैं, कुछ मृत हो चुके हैं, कुछ मर चुके हैं। उन नोबल ट्रीज को, उन महान पेड़ को जिसे काफी पहले लगाया गया, क्योंकि पेड़ एक दिन में तो ग्रो नहीं करते, हम सैपलिंग्स को लगाते हैं और उन्हें ट्रीज बनने में बरसों लगते हैं। By some sweet hand, some Ismail, Visvesvaraya और अननोन। अब पोएट कहते हैं कि उन्हें कुछ अच्छे हाथों ने लगाया था, हो सकता है वो इस्माइल हो। इस्माइल की चर्चा बाइबल में की गई है जो कि अब्राहिम के सन थे, या फिर वो विश्व विश्वेश्वरैया जैसे महान लोग हो सकते हैं। क्या आपने विश्वेश्वरैया का नाम सुना है? वो एक महान इंजीनियर और आर्किटेक्ट थे जिन्होंने मैसूर जैसे खूबसूरत शहर को बसाया था। उनके जन्म दिवस को भारत में इंजीनियर्स डे या अभियंता दिवस के रूप में भी मनाया जाता है। वो जो थे सो प्रकृति के प्रेमी थे, तो उन पेड़ों को लगाने वाले कुछ वैसे ही लोग हो सकते हैं, इस्माइल हो सकते हैं, विश्वेश्वरैया हो सकते हैं, या फिर कुछ अनजान लोग हो सकते हैं जिन्होंने उस पेड़ को लगाया था। Let them come now from some more peaceful shade. और अब जब वो आते हैं मोर पीसफुल शेड, यानी जब वो हेवन से आ-, आएँगे तो उन्हें कैसा महसूस होगा? यानी वो मनुष्य जो है, क्योंकि पेड़ों को तो बहुत साल पहले लगाया गया है, तो अब तो वो मनुष्य इस संसार में नहीं है, तो अगर वो वापस इस धरती पर आते हैं, अगर वो वापस जीवन में आते हैं, तो उन्हें कैसा महसूस होगा? To look once more on their life's work. और जब एक बार फिर से वो उन चीजों को देखते हैं, उन कार्यों को देखते हैं जो उन्होंने जीवन में किया था, तो उन्हें कितनी तकलीफ पहुंचेगी, उनके हृदय पर क्या बीतेगी। पोएट ये हमें बताना चाह रहे हैं कि अगर वो महान व्यक्ति देखेंगे कि जिन पेड़ों को हमने इतने कठोर परिश्रम के द्वारा लगाया था, उनका इन लालची ह्यूमन बींग्स ने क्या हाल कर दिया, तो उनके आत्मा को बहुत ठेस पहुंचेगी। Trees for the people, let all them enjoy, hack them, cut them up, so that the fires. अब पोएट ये प्रश्न कर रहे हैं, क्वेश्चन कर रहे हैं, ट्रीज फॉर द पीपल, ये पेड़ किसके लिए है? क्या आदमियों के लिए है? तो अगर मनुष्यों के लिए तो उन्हें क्या करने दीजिए, उन्हें इंजॉय करने दीजिए। अब वो इंजॉय कैसे कर रहे हैं? हैक देम, कट देम, वो उनको हैक कर रहे हैं, उनको नुकसान पहुँचा रहे हैं, उनको कट कर रहे हैं। क्यों कर रहे हैं? ताकि उनके यहाँ आग जल सके। यानी जो मनुष्य की जो अनडिजायर्ड, अनकंट्रोल्ड डिजायर हैं, एक ऐसे डिजायर है जिसमें उनका कंट्रोल नहीं है, वो उसको संतुष्ट कर सकें, यानी मनुष्य अपने स्वार्थों को पूरा कर सके। कैसे? उन महान पेड़ों को काट करके।
That cook the village food shall burn more hot. अब जिस आग पर वो खाने को पकाते वो और ज़्यादा गर्म हो सके, ठीक है, जिस आग पर वो खाने को पका रहे उसमें ज़्यादा गर्मी हो सके, यानी जो ह्यूमन बींग्स की नीड है वो अपने लालच को सेटिस्फाई कर सकें, जो उनकी जो बढ़ती जो भूख है शहरीकरण की, औद्योगिकरण की, वो उस भूख को मिटा सकें। ऐसा हमारे पोएट का कहना है। यही चीज़ पोएट हमें समझा रहे हैं कि ये ट्रीज किसके लिए हैं? पीपल के लिए हैं, तो उन्हें करने दीजिए मनमानी। Trees are our heritage and ash so holy. तो कहते हैं लेकिन ये पेड़ क्या केवल हमारे हैं? ये पेड़ क्या है? हेरिटेज है, यानी ये पेड़ हमारे विरासत हैं और ये पवित्र, यहाँ तक ये पेड़ क्या, जो इनकी ऐश है, जो इनकी राख है, वो भी पवित्र है। तो पोएट हमें मैसेज देना चाहते हैं कि हम लोग क्या करें, we should save the tree to save the world. हमें पेड़ों को बचाना होगा, किस लिए? इस दुनिया को बचाने के लिए, इस धरती को बचाने के लिए। जब पेड़ रहेंगे तभी ये धरती बचेगी, क्योंकि बिना पेड़ों के तो किसी लिविंग बीइंग का एग्जिस्टेंस इस संसार में रहेगा ही नहीं। तो उम्मीद करती हूँ बच्चों ये पोएम आपको समझ आया होगा, अच्छा लगा होगा। तो अगर अच्छा लगा है तो आप अपने फ्रेंड्स को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें। तो बच्चों मिलते हैं एक ऐसे ही कुछ मज़ेदार पोएम या स्टोरी के साथ अगले वीडियो में। So bye children, stay safe and thanks for watching my video.